Hello friends, welcome to tech by RP India YouTube channel. दोस्तों आईटीबीपी हेड कांस्टेबल की न्यू रिक्वायरमेंट आ चुकी है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको complete step by step full process बताने वाला हूं कि आप कैसे आईटीबीपी का ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल फ़ोन से। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं ITBP head constable HC education and stress counsellor के लिए न्यू रिक्वायरमेंट आई हुई है, जिसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो चुका है तेरह अक्टूबर 2022 से और इसका लास्ट डेट होने वाला है ग्यारह नवंबर 2022 तक। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जनरल ओबीसी ईवीएस के लिए यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ की फ़ी लगने वाली है। वहीं एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कोई फ़ी नहीं है और ऑल कैटेगरी फीमेल्स के लिए भी यहाँ पे कोई फ़ी नहीं लगने वाली है। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे 20 से 25 वर्ष के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे टोटल 23 पोस्ट आई हुई है, जिसका आप वैकेंसी डिटेल्स चेकआउट कर सकते हैं सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम की वेबसाइट पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट लिंक्स मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई का लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा और यहाँ पे इनकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। तो दोस्तों फॉर्म अप्लाई करने से पहले इनका नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रीड आउट कर लीजिएगा, उसके बाद ही फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। दोस्तों मैं यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो आप ITBP recruitment की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे आपका अगर अकाउंट नहीं है तो आपको यहाँ पे न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होके आ चुका है। अब यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे मिडिल नेम, उसके बाद यहाँ पे अपना लास्ट नेम, उसके बाद यहाँ पे अपनी email ID, confirm email ID, यहाँ पे एक पासवर्ड जनरेट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पासवर्ड, उसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद यहाँ पे उसका आंसर इंटर कीजिए। Then यहाँ पे इस कैप्चा कोड को यहाँ पे इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप सबमिट बटन पे क्लिक कर लीजिए। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी और पासवर्ड और इस कैप्चा कोड को यहाँ पे डाल के आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे प्रोफाइल डिटेल्स पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे प्रोफाइल डिटेल्स पे क्लिक कर लेना है।
अब दोस्तों यहाँ पे आपको पर्सनल डिटेल्स में जो भी डिटेल्स आपने रजिस्ट्रेशन करते समय फिल किया था वो सारा डिटेल्स आ जाएगा, और आपने जो भी डिटेल्स नहीं फिल किया था जैसे कि मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे आपको इंटर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना परमानेंट एड्रेस इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना स्टेट, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद यहाँ पे अपना पिन कोड इंटर कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगर आपका परमानेंट एड्रेस और कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस अगर सेम है तो यहाँ पे आपको चेक मार्क पे क्लिक कर लेना है। अगर नहीं सेम है तो यहाँ पे आपको अनचेक करके यहाँ पे अपना कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस भी इंटर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे अदर डिटेल्स में आप यहाँ पे अपना रिलीजन सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एजुकेशन डिटेल्स यहाँ पे देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप यहाँ पे टेंथ का यहाँ पे डिटेल्स इंटर कीजिए। तो उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नेम, उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज, उसके बाद यहाँ पे ट्वेल्थ का यहाँ पे डिटेल्स दीजिए। उसके बाद यहाँ अपने इंस्टीट्यूट या कॉलेज का नेम, उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज, उसके बाद यहाँ पे कोई अदर डिग्री है तो यहाँ पे उसका भी डिटेल्स दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना जेंडर सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आप एक्स सर्विसमैन हैं तो यहाँ पे आप उसे यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आर आई ओ टी यहाँ पे आप उसे भी सेलेक्ट कर लीजिए। देन यहाँ से आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपलोड इमेज पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। तो यहाँ पे आप फोटोग्राफ का साइज़ देख लीजिए जो कि यहाँ पे 30 से 100 के बी के बीच में होना चाहिए और जे पी जी या फिर जे पी ई जी फॉर्मेट में होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिग्नेचर का भी साइज़ देख लीजिए जो कि यहाँ पे 15 से 30 के बी के बीच में होना चाहिए और जे पी जी या फिर जे पी ई जी फॉर्मेट में होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर को अपलोड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अप्लाई बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप अप्लाई बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे अप्लाई आर एस हंड्रेड यहाँ पे फीस वाला एप्लीकेशन फॉर्म जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो एट दो हज़ार बाईस वाला है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इस डिक्लेरेशन को यहाँ पे एक्सेप्ट करना है। तो यहाँ पे I agree पे यहाँ पे चेक मार्क पे क्लिक कर लेना है। देन यहाँ से नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। देन यहाँ से आपको I agree check mark पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पेमेंट करना है। तो यहाँ पे अपना पेमेंट मेथड सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप डेबिट कार्ड के थ्रू, क्रेडिट कार्ड के थ्रू पेमेंट कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना कार्ड नंबर इंटर कीजिए। उसके बाद यहाँ पे अपना एक्सपायरी डेट, उसके बाद यहाँ पे अपना सी वी वी नंबर, उसके बाद यहाँ पे अपना कार्ड होल्डर नेम, देन यहाँ से आपको मेक पेमेंट पे क्लिक कर लेना है। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करके आप अपना यहाँ से फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.